राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 19 जुलाई का विचार। सनातन हिंदू राष्ट्र। एक सज्जन ने कहा, हिंदुस्तान राष्ट्र कभी नहीं रहा और हिंदू राष्ट्र तो हमने सुना ही नहीं। अब बहरे ने सुना नहीं, अंधे ने देखा नहीं तो क्या वह वस्तु है ही नहीं? अंधे ने लंदन नहीं देखा, परंतु वह है। आँखें खोलेंगे तो दिखेगा। हम जो नहीं जानते वह अस्तित्व में नहीं है, ऐसा मानना या कहना निरी मूर्खता है। आज प्रादेशिक राष्ट्रवाद का उदय हुआ है। यह तो कुर्ता देखकर आदमी को पहचानने जैसा है। भूमि पर से राष्ट्र तथा मकान पर से मालिक होने का निर्णय करना कितनी विपरीत कल्पना है। इस भूमि को माता के रूप में मानकर हमने इसमें चैतन्य भर दिया, इसलिए तो यह यह राष्ट्र है। नहीं तो यह एक निश्चल भूखंड है। यह हमारे चैतन्य से चैतन्यमयी है। प्रादेशिक बात का विचार तो इसके विपरीत है। ऐसा कहा जा रहा है कि यहाँ रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति राष्ट्रीय है। एक सज्जन से मैंने पूछा कि इन आने वालों के लिए समय की कुछ सीमा है क्या? उसने जवाब दिया, यदि कोई आज भी आए तो वह राष्ट्रीय होगा। इसका मतलब यह हुआ कि इस भूमि पर कदम रखते ही वह राष्ट्रीय हो जाता है। यह तो बड़े ही आनंद की बात है। यह बात हुई उन दिनों हमारे यहाँ परकियों का राज्य था और रेमसे मैकडोनल्ड इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। वह कुछ दिन पहले ही भारत आ चुके थे। मैंने उक्त सज्जन से कहा, ऐसी बात है तब तो हम आज़ाद ही है, स्वतंत्रता के लिए प्रयत्न करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। आपकी बात सही है, तब तो रेमसे मैकडोनल्ड भी यहाँ के राष्ट्रीय हो गए। यहाँ उनका ही राज्य है, फिर हम परतंत्र कैसे हुए? हमारी ही आद, हमारा ही आदमी इंग्लैंड से हम पर राज्य कर रहा है। इतना ही नहीं तो हमारा ही आदमी इंग्लैंड पर राज्य कर रहा है, अर्थात हमारा ही राज्य इंग्लैंड पर है।
मेरे ऐसे कहने पर उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। प्रादेशिक राष्ट्रवाद की बातें स्वराज्य प्राप्ति के प्रलोभन और दूसरे लोग क्या कहेंगे, इस भीरुता में से निर्माण हुई है। एक बड़े नेता ने मुझसे कहा, आपकी बातें तो सही हैं, पर आप बड़े जोर से हिंदू राष्ट्र की बातें करते हो। इससे बाकी लोग, विशेषकर मुसलमान, नाराज होंगे। लोगों की राजी नाराजी देखकर इस प्रकार की कायरतापूर्ण बातें की जा रही हैं। अब स्वयं स्वयं को कायर मान नहीं सकते, इसलिए उसे छुपाने के लिए मानवता, विश्वबंधुत्व, क्षमा, उदारता आदि के कुतर्क देते हैं। यह सारी बातें तभी सही मानी जाती यदि उनके मन में स्वयं का, अपने परिवार का, अपने दल का स्वार्थ न होता, किंतु सारी बातें इससे ग्रस्त होकर ही की जाती है। इन सारे भ्रमपूर्ण प्रचार के बाद भी सत्य तो सत्य ही रहता है, और वह सत्य यह है कि यहाँ अनादिकाल से हिंदू ही रहता आया है और इस पुनीत भारत माता के हम पुत्र हैं। हम हिंदू राष्ट्र के हैं प्रतीक, हम हिंदू राष्ट्र के हैं प्रतीक, हिंदूपन का अभिमान लिए, उर्मे स्वदेश सम्मान लिए, उर्मे स्वदेश सम्मान लिए, निर्भय निरीह बलिदान लिए, निर्भय निरीह बलिदान लिए। भारत माता की जय। वंदे मातरम।